रिया चक्रवर्ती ने अपने पॉडकास्ट चैप्टर टू में इस बार आमिर खान से लंबी बातचीत की। इस दौरान उन्होंने बताया कि सुशांत सिंह राजपूत के निधन के बाद उनके साथ क्या कुछ हुआ। रिया ने बताया कि लंबे वक्त तक डिप्रेशन में थी, इससे अब बाहर आ चुकी हैं। रिया बताती हैं कि उन्हें अपना पॉडकास्ट इसलिए शुरू किया क्योंकि मीडिया को कुछ इंटरव्यू दिए, लेकिन उनका अनुभव अच्छा नहीं रहा। सुशांत सिंह राजपूत के निधन के चार साल बाद रिया चक्रवर्ती ने पॉडकास्ट चैप्टर टू के साथ अपनी जिंदगी का भी नया चैप्टर शुरू किया। रीसेंट एपिसोड में रिया के साथ आमिर खान नजर आए। उन्होंने रिया का हौसला बढ़ाया और उनकी हिम्मत की भी तारीफ की। आमिर बोले, जो आपके साथ हुआ मैं उस ट्रेजेडी कहूँगा। आपने उस घटना के बाद जिस तरह से अपनी ज़िंदगी बदली, धैर्य और ताकत दिखाया, आपको हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। हम सब इससे बहुत कुछ सीख सकते हैं। आप अपना दूसरा चैप्टर शुरू कर रही हैं। रिया ने आमिर खान को बताया, मुझे चैप्टर टू शुरू करने में इतना वक्त इसलिए लग गया क्योंकि इस बीच में हील हो गया था, दर्द था, एंजाइटी थी, पी टी सी डी थी, पी टी एस डी थी और क्या कुछ नहीं था। दुख सब पर भारी पड़ गया था। आप किसी से बात कर रहे होते हैं, इस बीच दुख में डूब जाते हैं। ये सब चीज़ें थी, लेकिन आज मुझे लगता है कि मेरे पास नई ऊर्जा आ गई है। मुझे लगता है कि लोगों से मिलूं और मेरी ऊर्जा नई हो जाती है। डिप्रेशन आपके दिमाग पर कब्जा कर लेता है। इससे निकलने के बाद मुझे लगता है कि अब सूरज फिर से उग रहा है। मुझे लगता है कि नई चीज़ें शुरू करूं। रिया बताती हैं कि मैं पॉडकास्ट इसलिए शुरू करना चाहती थी क्योंकि उससे पूरी घटना में मीडिया ने आदी कर दिया था। मुझे कुछ इंटरव्यू देने शुरू किए, लेकिन अच्छा नहीं लगा। मुझे एक पॉडकास्ट में बुलाया गया और कहा कि वादा करता हूं कि एक दोस्त की तरह बात करेंगे, जर्नलिस्ट की तरह सवाल नहीं पूछेंगे। लेकिन उससे चीज़ें और ज़्यादा ख़राब हो गईं। मैंने उसको पॉडकास्ट रिलीज़ ही नहीं होने दिया। आमिर खान ने रिया से कहा कि लोग आपको गलत समझते हैं क्योंकि आपको गलत चीज़ें मालूम हैं। उम्मीद करता हूँ धीरे धीरे उनको आपका सच पता चलेगा। रिया ने बताया कि जब चीज़ें उनके एकदम खिलाफ हो रही थीं तब आमिर खान ने उन्हें रूबरू रोशनी डॉक्यूमेंट्री दिखाई थी। उससे उनकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा फर्क पड़ा। ऐसे ही अपडेट्स के लिए देखते रहिए News World India.